जिलाधिकारी रोशन कुशवाहा के निर्देश पर संपूर्ण भोजपुर जिले में मास्क पहनने एवं लॉकडाउन का अनुपालन करवाने को लेकर अभियान चलाया गया है। भोजपुर जिले के बिहिया में कई दुकानें खुली रहीं, लेकिन प्रशासन की सख्ती के कारण लोगों को दुकान में ताला लगाना पड़ा। कई लोगों से जुर्माना भी वसूला गया। अधिकारियों ने इसके साथ ही मास्क के पहनने की हिदायत दी। सीओ सहित तमाम अधिकारियों ने कहा, थोड़ी सी लापरवाही संक्रमण में तेजी ला सकती है और लॉकडाउन पड़ सकता है। दूसरी तरफ डीएम के निर्देश पर कोरोना जांच में भी तेजी लाई जा रही है। सभी के सहयोग से लगाए गए लॉकडाउन का सकारात्मक परिणाम पाया जा सकता है। जिलाधिकारी के निर्देश के आलोक में जिले के सभी क्षेत्रों एवं प्रखंड मुख्यालयों में मास्क चेकिंग अभियान एवं सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन के लिए विशेष जांच अभियान चलाया गया। पूरे जिले में प्रतिनियुक्त पुलिस एवं प्रशासन के अधिकारी अपने अपने प्रतिनियुक्ति स्थल पर उपस्थित होकर मास्क की चेकिंग एवं सोशल डिस्टेंस के अनुपालन कराते हुए पाए गए हैं। अधिकारियों ने कहा कि यदि सभी लोग मास्क पहनना शुरू कर देंगे तो कोरोना वायरस संक्रमण का फैलाव काफी कम हो जाएगा। उन्होंने कहा कि लापरवाही एवं सरकार के दिशा निर्देशों का पालन नहीं कराने के कारण ही कोरोना संक्रमण में तेजी आई है और लॉकडाउन लगाना पड़ा। सभी संपर्क सूची, कंटेनमेंट जोन, पुल टेस्टिंग, रैपिड टेस्ट आदि के द्वारा जांच कार्य तेजी से हो रही है। ट्रूनेट मशीन एवं रैपिड टेस्ट से भी जिले में जांच की गति में तेजी आई है। जिलाधिकारी ने जिलेवासियों से अपील करते हुए कहा कि वर्तमान स्थिति में जब जिला के सभी प्रखंड मुख्यालयों आदि क्षेत्रों में संपूर्ण लॉकडाउन लगाया जा चुका है, ऐसी स्थिति में हमें काफी सजग रहते हुए सरकार के दिशा निर्देशों का पालन करते रहना चाहिए। अनावश्यक घर से बाहर नहीं निकले, मास्क पहन कर निकले, दो गज की दूरी का पालन कर ही हम संक्रमण के चेन को रोक सकते हैं। सभी के सहयोग से ही लगाए गए लॉकडाउन का सकारात्मक परिणाम प्राप्त किया जा सकता है। जिलाधिकारी ने यह भी कहा कि किसी को भी कोरोना का कोई लक्षण दिखता है तो अपने नज़दीक के सरकारी अस्पताल या जिला नियंत्रण कक्ष से संपर्क स्थापित करें। सजग रहे, सतर्क रहे, परंतु किसी भी प्रकार की अफवाहों से जरूर दूर रहे।
मुख्यमंत्री जी के आह्वान पे सर आज से लॉकडाउन किया गया है पूरे बिहार को।
हाँ जी।
किस प्रकार से बिहिया में अ, अथी किया जा रहा है लॉकडाउन का?
कल घोषणा के पहले डीएम साहब अपने ग्यारह बजे वीसी के माध्यम से पूरे जिला को ही एक मतलब दिशा निर्देश दिए, जिसके आधार पर हम लोग कल दोपहर के बाद से एक्टिव हो गए। उस दौरान हम लोग के मार्केट में भी घूमे, उसके बाद जो प्रचार का माध्यम होता है उसमें आपको माइकिंग वगैरह भी करवाया गया और सोशल अवेयरनेस के द्वारा भी फैलाया गया, मीडिया के द्वारा भी फैलाया गया कि लॉकडाउन आज से शुरू होने वाला है और उसका आंशिक प्रभाव हम लोग को कल शाम से ही देखने को मिला। और इसका बृहद मतलब प्रभाव लाने के लिए हम लोग एक टीम वर्क किए। टीम के तहत थाना प्रभारी, एग्जीक्यूटिव अफसर बिहिया नगर पंचायत, जो मैं और उसके साथ साथ पीजीआरओ जो यहाँ बड़े प्रभार में है, उनके मार्गदर्शन में हम लोग बाज़ार में गए। कुछ लोग जो बिना मास्क के घूम रहे थे, उनको हम लोग ने पचास रुपया फाइन किया, उसको अवेयरनेस में उनको दो दो मास्क भी वितरण किया गया और आगे से हिदायत भी दिया गया कि इस तरह से होगा तो और आप पर कड़ा कार्रवाई करते हुए फाइन का।
किन किन चीज़ों की दुकान खुल रही है सर? कौन सी दुकानें बंद रहेंगी?
इसमें जो बेसिक जो ज़रूरी सामान के जो आइटम है जिससे जनजीवन प्रभावित हो सकता है, उस चीज़ वस्तुओं को इससे मतलब मुक्त किया गया है। जैसे आपका दवाई का दुकान हो गया, किराना का दुकान हो गया, सब्जी या फल मंडी हो गया, उसमें सडन उन लोग को इंस्ट्रक्शन दिया गया है जिस आधार पर वो अपना दुकान संचालित कर सकते।
कोई टाइम शेड्यूल किया गया सर राशन दुकान के लिए?
हाँ जी, उसके लिए सब्जी मंडी के लिए हम बिहिया बाज़ार में अपने स्तर से एक टाइम शेड्यूल निर्धारित, जो पिछले भी लॉकडाउन में पालन किया गया था। सुबह में आठ बजे से दस बजे तक सब्जी मंडी चलेगा, उसके बाद बंद हो जाएगा। फिर शाम में चार से छः बजे तक चलाएगा।
अनुमंडल स्तर पे सर राशन दुकान के भी सात से नौ और तीन से पाँच किया गया। क्या बिहिया में इस प्रकार की भी शेड्यूल किया जाएगा क्या राशन का?
इस संबंध में तो मार्गदर्शन मिला है कि हम लोग को क्षेत्र में जाके भ्रमण करके देखना है कि जन वितरण प्रणाली प्रॉपर सोशल डिस्टेंस मेंटेन कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर कोई नहीं कर रहा है तो उस पर सख्त कानूनी कार्रवाई किया जाएगा।
अगर सर इस प्रकार के कोई दुकान खुला मिल रहा है तो उसके लिए क्या कार्रवाई होगी प्रशासन द्वारा?
उसके लिए कि उस उस पर जाके मतलब एक टीम बना के छापा मारा जाएगा। उसके बाद अगर कोई किसी भी तरह का अनियमितता चाहे लापरवाही पाया जाएगा तो तुरंत उनके दुकान को सील कर दिया जाएगा। उस पर जो कानून के तहत कार्रवाई होगा वो किया जाएगा।
ठीक।